Hello friends, मैं हूँ श्रीहरि और ये है मेरा यूट्यूब चैनल जहाँ पे मैं सिखाता हूँ आपको स्कूल लेवल mathematics. तो लास्ट वीडियो में हमने Prime फैक्टराइजेशन सीखा और कुछ एग्जाम्पल्स भी सॉल्व किए, और आज हम सीखने वाले हैं कि हाईएस्ट common factor या H C F क्या होता है, और इसी वीडियो में हम सीखेंगे कि लोएस्ट common मल्टीपल यानी L C M क्या होता है। So it means it is the highest of the common factors of two or more numbers. यानी कि जब दो numbers हम लेते हैं, उनका common factors हम निकालते हैं, तो उन common factors में जो सबसे highest number है, greatest number है, उसे हम H C F बोलते हैं। तो इसका कहाँ पे ये exact इसका कहाँ पे यूज़ होगा वो हम सीखेंगे अगले वीडियो में, जहाँ पे हम रियल लाइफ एग्जाम्पल्स यूज़ करके H C F क्या है वो समझेंगे। तो बने रहिएगा तब तक। अभी एक छोटा एग्जाम्पल लेते हैं। तो सपोज़ हमें fifteen and twenty का H C F निकालना है। तो fifteen and twenty का सबसे पहले हम common factors निकालेंगे, जैसे हमने अभी सीखा है। तो fifteen के factors क्या हैं? fifteen के factors हैं one into fifteen is fifteen और three into five is fifteen. So fifteen के चार factors हैं। factors पे एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी बनाया है, अगर आपको नहीं समझा है तो। और twenty के factors क्या हैं? One into twenty is twenty, two into ten is twenty, four into five is twenty. अभी fifteen and twenty के common factors क्या हैं? common factors हैं वन, वन एक common factor है जो दोनों के factors हैं, fifteen का भी factor है और twenty का भी factor है। और नेक्स्ट factor है फाइव, फाइव fifteen का भी factor है और twenty का भी factor है। वन एंड फाइव दो common factors हैं। इसमें हाईएस्ट common factor कौन सा है? मतलब दोनों common factors में हाईएस्ट नंबर कौन सा है? हाईएस्ट नंबर है फाइव। तो fifteen और twenty का H C F होता है फाइव। तो एक और एग्जाम्पल लेते हैं, दो coprime numbers लेते हैं, नाइन एंड इलेवन दोनों coprime numbers हैं। coprime numbers क्या है ये मैंने ऑलरेडी समझाया है, बट शॉर्ट में अगर समझाऊं तो दोनों के एक ही factor common factor होगा और वो common factor है वन। तो मैंने यहाँ पे नाइन के factors लिखे हैं। नाइन के factors हैं वन, थ्री और नाइन। और इलेवन के भी factors मैंने यहाँ पे लिखे हैं। इलेवन तो एक Prime नंबर है, तो इलेवन के factors हैं वन और इलेवन। सो आप देख सकते हैं कि common factor यहाँ पे एक ही है, वो है वन। तो इसमें common factor और H C F दोनों यहाँ पे वन ही होगा। तो coprime numbers का अगर आप देखेंगे तो H C F हमेशा वन होता है।
तो मेन एग्जाम्पल पे वापस आते हैं। हमने फिफ्टीन एंड ट्वेंटी का अभी कुछ देर पहले HCF निकाला और उसका HCF था फाइव। तो ये छोटे numbers का ऐसे factors निकाल के फिर उसमें से common factors मार्क करके फिर उसमें से HCF निकालना इजी है। बट अगर बड़े numbers आए तो फिर हम लोग डिवीजन मेथड यूज़ करते हैं HCF निकालने के लिए। तो डिवीजन मेथड से कैसे HCF निकालना है ये अभी हम सीखेंगे। तो आइए अभी सीखते हैं कि हंड्रेड और वन फिफ्टी का HCF क्या होगा डिवीजन मेथड से। तो हंड्रेड और वन फिफ्टी मैंने यहाँ पे साइड बाय साइड लिखा है। जैसे हमने Prime फैक्टराइजेशन में डिवीजन मेथड यूज़ किया था वैसे ही सेम मेथड यहाँ पे यूज़ करना है, बट यहाँ पे लाइन के लेफ्ट हैंड साइड में हम इसका दोनों का common factor लिखेंगे। तो common factor ऐसा होना चाहिए कि हंड्रेड का भी वो factor हो और वन फिफ्टी का भी वो factor हो। तो हम जानते हैं कि हंड्रेड का जो वंस प्लेस में डिजिट है वो है ज़ीरो और वन फिफ्टी का भी वंस प्लेस में डिजिट है वो है ज़ीरो। तो ये ऑब्वियसली फाइव से दोनों numbers डिवाइड कर सकते हैं। तो मैं लाइन के लेफ्ट हैंड साइड में यहाँ पे फाइव लिखता हूँ, जो common factor है हंड्रेड का भी और वन फिफ्टी का भी। तो हंड्रेड डिवाइड बाय फाइव जो है वो हंड्रेड के नीचे हम लिखेंगे। तो हंड्रेड डिवाइड बाय फाइव होता है ट्वेंटी कॉमा और वन फिफ्टी बाय फाइव जो होता है उसका क्वोशेंट हम लोग वन फिफ्टी के नीचे लिखेंगे। तो वन फिफ्टी बाय फाइव होता है थर्टी, तो वन फिफ्टी के नीचे वो लिख दिया। अभी ट्वेंटी और थर्टी के common factors क्या हैं? ट्वेंटी और थर्टी के वापस मैं फाइव ही common factor लूँगा, तो लाइन के लेफ्ट हैंड साइड में मैंने फाइव लिख दिया। और ट्वेंटी डिवाइड बाय फाइव होता है फोर, तो फोर मैंने ट्वेंटी के नीचे लिख दिया, कॉमा डाल दिया। थर्टी डिवाइड बाय फाइव होता है सिक्स, वो थर्टी के नीचे लिख दिया। अभी फोर और सिक्स, फोर और सिक्स का common factor हम जानते हैं, दोनों इवन नंबर है फोर और सिक्स, तो टू हम common factor ले सकते हैं। तो two four divide by two होता है टू और सिक्स डिवाइड बाय होता है टू होता है थ्री। तो अभी हमें मिला है टू और थ्री। तो टू और थ्री दोनों coprime numbers हैं, दोनों के common factors वन के अलावा और कुछ है ही नहीं, तो यहीं पे हम एंड करते हैं। तो ये डिवीजन तब तक हम लोग करते जाएंगे जब तक हमें एक common factor मिलना बंद नहीं होता है। तो टू और थ्री का अभी कोई common factor नहीं है, तो हम लोग यहीं पे एंड करते हैं डिवीजन। और इसका जो हाईएस्ट common factor है HCF, वो होगा five into five into two. तो five into five into two होगा इसका HCF, वो है five into five is twenty five, twenty five into two is fifty, तो फिफ्टी इसका HCF है।
तो I hope कि आपको H C F clearly समझ में आ गया है। अभी हम आगे बढ़ते हैं और सीखते हैं कि लोएस्ट common मल्टीपल यानी L C M क्या होता है। तो जैसे आ, मेरे स्क्रीन पे लिखा है कि it is the lowest among the common multiples of two or more numbers. तो जहाँ पे common factors या common multiples आता है तो ऑब्वियसली वहाँ पे दो से दो या दो से ज़्यादा numbers होते हैं। तो अगर हम common multiples निकाल रहे हैं दो numbers के, और उस common multiples में जो सबसे छोटा common मल्टीपल है उसे हम बोलते हैं लोएस्ट common मल्टीपल। तो आइए ये सीखते हैं कि एग्जाम्पल से। तो वापस मैंने वही एग्जाम्पल लिया है, एग्जाम्पल फिफ्टीन एंड ट्वेंटी का। तो पहले हमें multiples ऑफ फिफ्टीन निकालना है। तो multiples ऑफ फिफ्टीन है fifteen into one is fifteen, fifteen into two is thirty, fifteen into three is forty five, और ऐसे ही ये चलते जाएगा। और multiples ऑफ ट्वेंटी क्या है, twenty into one is twenty, twenty into two is forty, twenty into three is sixty, eighty, hundred, और ये कंटिन्यू होते जाएगा। तो अभी इसमें common multiples क्या हैं, तो अभी मैंने कुछ और multiples भी लिख दिया है यहाँ पे। तो अभी मैं देख रहा हूँ सिक्सटी एक common मल्टीपल है, सिक्सटी फिफ्टीन का भी मल्टीपल है और ट्वेंटी का भी मल्टीपल है। और कौन से common multiples हैं, मैं देख रहा हूँ यहाँ पे वन ट्वेंटी जो है और ट्वेंटी का भी मल्टीपल है और फिफ्टीन का भी मल्टीपल है। तो दो common multiples हमें मिल गए यहाँ पे। तो और भी common multiples हैं बट अभी के लिए दो काफ़ी हैं। तो अभी मैं यहाँ पे लिख देता हूँ सिक्सटी एक common मल्टीपल है, वन ट्वेंटी एक common मल्टीपल है, और ऐसे ही ये चलते जाएगा। बट जो लोएस्ट common मल्टीपल है इन multiples में सबसे लोएस्ट जो है वो है सिक्सटी। तो LCM इन दोनों numbers का फिफ्टीन एंड ट्वेंटी का होगा सिक्सटी। तो ये एकदम सिंपल एक्सप्लेनेशन होता है, छोटे numbers के लिए बहुत आसान है LCM निकालना। बट अभी सीखते हैं कि डिवीजन मेथड से LCM कैसे निकालते हैं। तो अभी हम सीखेंगे कि हंड्रेड और वन फिफ्टी का LCM कैसे निकालते हैं। तो हमें मालूम है कि हंड्रेड एंड वन फिफ्टी के common factor हैं, Prime factor हैं फाइव। फाइव हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि दोनों से डिविजिबल होगा, हंड्रेड से भी डिविजिबल होगा और वन फिफ्टी से भी डिविजिबल होगा। तो hundred divide by five twenty है, तो हंड्रेड के नीचे मैं यहाँ पे ट्वेंटी लिखूँगा, और वन फिफ्टी बाई फाइव होता है थर्टी, तो फिर वन फिफ्टी के नीचे थर्टी लिखूँगा। तो वापस सेम मेथड है, फाइव इन दोनों का common Prime factor है, तो twenty divide by five is four और thirty divide by five is six. तो अभी हम जानते हैं कि four and six even number है, तो टू इन दोनों का Prime factor है, four divide by two is two और six divide by two is three. तो HCF होता तो हम लोग यहाँ पे एंड कर देते थे, बट LCM में हम कंटिन्यू करेंगे और यहाँ पे मैं इंडिविजुअल नंबर लूँगा। यहाँ पे टू लिखा है तो वापस मैं लाइन के लेफ्ट हैंड साइड में टू Prime factor कंसिडर करूँगा और टू डिवाइड बाई टू हमें मालूम है कि वन है, तो वन एज ए क्वोशेंट जो है वो टू के नीचे लिखूंगा और यहाँ पे थ्री एज it is वैसे ही लिखूंगा। हमें मालूम है कि थ्री टू से डिविजिबल नहीं है क्योंकि ये इवन नंबर नहीं है, तो थ्री एज it is मैं ऐसे ही लिखूंगा। और नेक्स्ट टाइम यहाँ पे थ्री Prime factor लाइन के लेफ्ट हैंड साइड में लिख के यहाँ पे वन एज it is वैसे लिखूंगा और थ्री डिवाइड बाई थ्री यहाँ पे वन लिखूंगा। तो इस तरीके से जब तक हमें वन दिखता है यहाँ पे उस वक्त तक हमें ये कंटिन्यू करने करते रहना है डिवीजन मेथड। और जब वन वन कॉमा वन आ जाए यहाँ पे तो इसका मतलब है कि हमें LCM मिल गया है। तो इन सब Prime factors का जो प्रोडक्ट है वो हमारा है LCM. तो हमारा LCM है five into five into two into two into three. तो पता करते हैं कि LCM क्या है, five into five into two into two into three. तो फाइव इंटू फाइव है twenty five, twenty five into two is fifty और fifty into six is three hundred. तो हमारा LCM है थ्री हंड्रेड। तो ये video हम लोग यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट video में हम सीखेंगे कि कुछ वर्ड प्रॉब्लम्स टेक्स्ट बुक से कैसे सॉल्व करेंगे।